सीढ़ियां उन्हें मुबारक जिन्हें केवल छत तक जाना है। दोस्तों आपकी मंजिल तो आसमान है, रास्ता आपको खुद बनाना है। किसी ने क्या खूब कहा है दोस्तों कि तू आगाज तो कर, अंजाम तेरी मेहनत खुद लिख देगी। इसी कड़ी में मैं हूं Ranveer Jakhar, team chemistry CLC Sikar. आज अपन बात कर रहे हैं GURUNEETi ORGANIC CHEMISTRY यानी कि सेवन बाई सेवन, जिसमें टॉपिक अपने पास है biomolecule, chemistry in everyday life and environmental chemistry. चलो बात स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सवाल फर्स्ट बायोमोलिकुल का है। सवाल क्या कह रहे हैं कि डी ग्लूकोज अपने को दे रखा है, कह रहे हैं कि हाइड्रोक्सिल अमाइन के साथ में रिएक्ट करके ऑक्साइम देगी, बट इसकी राइट स्ट्रक्चर कौन सी है। अब अपने को पहले तो डी ग्लूकोज की राइट स्ट्रक्चर बनानी है। डी ग्लूकोज की राइट स्ट्रक्चर अगर अपन बनाएंगे दोस्तों तो क्या होता है भला, एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट होता है, सेकंड नंबर का OH राइट हैंड साइड में होगा, थर्ड नंबर का जो OH होता है वो लेफ्ट हैंड साइड में होता है। ग्लूकोज की स्ट्रक्चर में क्या होता है दोस्तों, थर्ड नंबर का OH ग्रुप लेफ्ट हैंड साइड में होता है, बाकी सारे के सारे OH ग्रुप क्या होते हैं दोस्तों, राइट हैंड साइड में होते हैं। थर्ड नंबर का सेम यही हाल किसके साथ होता है, फ्रक्टोज के साथ होता है, बट उसमें सेकंड नंबर पे कीटोनिक ग्रुप होता है और थर्ड नंबर का OH क्या होता है, लेफ्ट हैंड साइड में होता है। बस मेनोज और गैलेक्टोज की अगर अपन बात करें तो इसमें ग्लूकोज की स्ट्रक्चर में डिफरेंट होता है। ग्लूकोज में कार्बन नंबर क्या देखिए, थर्ड नंबर का OH लेफ्ट हैंड साइड में है, मेनोज में कार्बन नंबर सेकंड और थर्ड दोनों के क्या होते हैं भला, लेफ्ट हैंड साइड में होता है। गैलेक्टोज, गैलेक्टोज अपने एनसीईआरटी में दे रखा है, कार्बन नंबर थर्ड और फोर्थ का OH लेफ्ट हैंड साइड में होता है। तो ग्लूकोज में ओनली ऑन थर्ड नंबर का OH क्या होता है, लेफ्ट हैंड साइड में, बाकी सारे राइट हैंड साइड में होंगे। फोर कायरल कार्बन प्रेजेंट है इसमें। अब इसकी रिएक्शन करवा दो दोस्तों, किसके साथ भला, हाइड्रोक्सिल एमाइन क्या होता है, एन एस टू ओ एच, इसके साथ में रिएक्शन करवाओगे वाटर रिलीज कर देगा दोस्तों, तो बनेगा तो सब में यही है। क्या मिल गया, ऑक्सीम मिल गया। बट राइट स्ट्रक्चर किसकी है, डी ग्लूकोज की राइट स्ट्रक्चर ये है और इसकी पूरे की मिरर इमेज क्या हो जाएगी, एल ग्लूकोज हो जाएगी। तो अपने को थर्ड नंबर का OH देखना है, लेफ्ट हैंड साइड में होना चाहिए, बाकी सारे राइट हैंड साइड में। तो इसमें देखो थर्ड नंबर और फोर्थ नंबर दोनों के OH क्या हो गए भला, लेफ्ट हैंड साइड में हो गए, ये अपना आंसर नहीं हो सकता। इसमें सेकंड और थर्ड दोनों के हो गए दोस्तों, इसमें सेकंड नंबर और फोर्थ नंबर दोनों के हो गए, यही अपना आंसर नहीं हो सकता है। इसका मतलब इसमें देखो वन टू थर्ड नंबर का OH क्या है, लेफ्ट हैंड साइड में, बाकी सारे राइट हैंड साइड में है। यही ऑक्सीम की स्ट्रक्चर है डी ग्लूकोज की। इसका मतलब आंसर दोस्तों अपना कौन सा हो जाएगा, फोर्थ आंसर हो जाएगा। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें। सेकंड नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, हार्मोन दे रखा है, तनाव की टेंशन की बात कर रहा है दोस्तों कि लीवर में ग्लाइकोजेनेसिस उद्दीपन कौन करता है दोस्तों, ग्लाइकोजेनेसिस की बात हो रही है। अब आपको पता है thyroxine hormone, thyroxine hormone thyroid gland use उत्पन्न करते हैं, है ना। और इंसुलिन, इंसुलिन की अगर अपन बात करें तो ब्लड शुगर यानी कि शुगर की क्वांटिटी इंक्रीज हो जाती है तो उसको कंट्रोल करने के लिए इंसुलिन का इंजेक्शन दिया जाता है, तो ये भी नहीं हो सकता। एड्रेनलिन यही है दोस्तों जो टेंशन देगी आपको। हार्मोन तनाव की स्थिति में मानव लीवर में जो ग्लाइकोजेनेसिस उत्पन्न होगा वो कौन उत्पन्न करता है दोस्तों, एड्रेनलिन।
फिर एस्ट्रोडाइोल, एस्ट्रोडाइोल की अगर अपन बात करें तो ये दोस्तों एंटी फर्टिलिटी ड्रग्स होती हैं। कौन सी भला? एस्ट्रोडाइोल। नेक्स्ट सवाल क्या कर रहा है दोस्तों, थर्ड नंबर सवाल की अगर अपन बात करें तो अमीनो एसिड आर लिंकेड, यानी कि किससे अटैच होते हैं एक दूसरे से। अमाइनो एसिड की बात करें दोस्तों तो दो अमाइनो एसिड आपस में अटैच होकर कंडेंसेशन रिएक्शन शो करते हैं और किसका फॉर्मेशन करते हैं, एमाइड का। एमाइड लिंकेज यानी कि एमाइड जिसको अपन क्या बोलते हैं, पेप्टाइड। दो दे दो अमाइनो एसिड आपस में मिलेंगे, यानी कि दो प्रोटीन्स आपस में मिलेंगे, दो अमाइनो एसिड आपस में मिलेंगे, किसका फॉर्मेशन हो गया, सिंगल पेप्टाइड लिंकेज का फॉर्मेशन होता है। और उसमें क्या होता है दोस्तों, सी ओ और एन एच ग्रुप परसेंट होता है, यानी कि एमाइड, एमाइड लिंकेज बनता है, उसे अपन क्या बोलते हैं, पेप्टाइड बॉन्ड बोला जाता है। तो पेप्टाइड बॉन्ड मिलता है इसमें। नेक्स्ट अगर अपना आगे बात करें तो दोस्तों क्या दे रखा है अपने, आरएनए और डीएनए के लिए बात हो रही है। तो आरएनए में तो क्या होती है दोस्तों, राइबोज शुगर होती है, और डीएनए में क्या होती है, डीऑक्सी राइबोज शुगर होती है, यानी कि पेंटोज शुगर होती है, जिसमें एक में दो नंबर पे ऑक्सीजन नहीं होता और एक में दो नंबर पे OH ग्रुप प्रेजेंट होता है, यानी कि ऑक्सीजन होता है। तो आरएनए की बात करें तो उसमें तो राइबोज है, और डीएनए की बात करें तो उसमें क्या है दोस्तों, डीऑक्सी राइबोज है, यानी कि दो नंबर पे OH ग्रुप एब्सेंट होता है। अगर अपन पेंटोज शुगर की अगर अपन बात करें तो दो नंबर पे यहाँ पे बात करेंगे तो डीएनए के लिए बात करेंगे तो यहाँ पे क्या होता है भला, H ग्रुप प्रेजेंट होता है, ठीक है, यानी कि और आरएनए की बात करें तो यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, OH ग्रुप प्रेजेंट होता है। तो वन टू सेकेंड नंबर पे अगर ऑक्सीजन प्रेजेंट है तो उसको राइबोज बोला जाता है, और सेकेंड नंबर पे OH ग्रुप अगर प्रेजेंट नहीं है, ऑक्सीजन नहीं है, तो उसको अपन क्या बोलते हैं, डीऑक्सी राइबोज। इसका मतलब फर्स्ट स्टेटमेंट ही आपका क्या है दोस्तों, राइट है। सेकंड की अगर अपन बात करें तो क्या कर रहा है, एरेबिनोज की बात कर रहा है। एरेबिनोज आपको पता है नहीं होता, उसमें कौन सी शर्करा होती है दोस्तों, उसमें अगर शुगर की बात करें तो यानी कि शर्करा की अगर अपन बात करें दोस्तों तो कौन सी होती है, राइबोज होती हैं। इसकी एरेबिनीज हो ही नहीं सकती दोस्तों, एरेबिनीज डीएनए आरएनए में नहीं है, पेंटोज शुगर ही है, ये भी एरेबिनीज भी क्या है, पेंटोज शुगर भी है, लेकिन डीएनए आरएनए की अगर अपन बात करें तो क्या होते हैं, राइबोज और टू डीऑक्सी राइबोज प्रेजेंट होती हैं। तो फर्स्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो फाइव नंबर सवाल किसकी बात कर रहा है दोस्तों, नॉन रिड्यूसिंग शुगर की बात कर रहा है। नॉन रिड्यूसिंग शुगर आपको पता है दोस्तों, जिसके पास एल्डिहाइड कीटोनिक ग्रुप फ्री नहीं होता उसको अपन क्या बोलते हैं, नॉन रिड्यूसिंग शुगर बोला जाता है। नॉन रिड्यूसिंग शुगर यानी कि जो फेलिंग सॉल्यूशन और टोलेन रिएजेंट को रिड्यूस कर देते हैं उनको क्या बोला जाता है, रिड्यूसिंग शुगर बोला जाता है। और जो रिड्यूस नहीं कर पाते उनको क्या बोलते हैं, नॉन रिड्यूसिंग शुगर बोला जाता है।
लैक्टोज की अगर अपन बात करें दोस्तों तो कैसी होती है भला, रिड्यूसिंग शुगर होती है, इसमें एल्डिहाइड ग्रुप क्या होता है दोस्तों, फ्री होता है। इसकी अगर अपन बात करें तो ग्लूकोज, ग्लूकोज में एल्डिहाइड ग्रुप फ्री है दोस्तों। माल्टोज की अगर अपन बात करें तो इसमें भी क्या है, एल्डिहाइड ग्रुप फ्री होता है सिंगल कार्बन का। तो इसका मतलब क्या है, ये तो तीनों के तीनों क्या हो गई, रिड्यूसिंग शुगर। सुक्रोज में ग्लूकोज, अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी फ्रक्टोज होती हैं। इसमें आपको पता है ग्लाइकोसिडिक जो लिंकेज बनता है वो ग्लूकोज का कार्बन नंबर वन और फ्रक्टोज का कार्बन नंबर सेकेंड आपस में ग्लाइकोसिडिक, यानी कि एल्डिहाइड और कीटोनिक ग्रुप दोनों आपस में ग्लाइकोसिडिक लिंकेज में पार्टिसिपेट करते हैं। तो दोनों बिजी हो गए, बिजी हो गए तो फ्री नहीं है, यानी कि रिड्यूसिंग ग्रुप फ्री नहीं है, तो इसको अपन क्या बोलते हैं, नॉन रिड्यूसिंग शुगर बोला जाता है। नेक्स्ट आगे बात करें दोस्तों तो क्या दे रखा है, एमाइलोज एमाइलोपेक्टिन में डिफरेंस की बात कर रहा है दोस्तों। तो अब आपको पता है एमाइलोज, एमाइलोज की अगर अपन बात करें तो लीनियर पॉलीमर है, और एमाइलोपेक्टिन कैसी होती है भला, ब्रांचेड पॉलीमर है। एमाइलोज की बात करें तो कार्बन नंबर यानी कि ग्लूकोज का कार्बन नंबर वन और सेकंड ग्लूकोज का कार्बन नंबर फोर आपस में ग्लाइकोसिडिक लिंकेज से अटैच होते हैं और लीनियर स्ट्रक्चर मिलते हैं। और एमाइलोपेक्टिन की अगर अपन बात करें दोस्तों तो इस लीनियर के साथ साथ में ब्रांच भी निकलती हैं। एक ग्लूकोज का कार्बन नंबर वन और सेकंड ग्लूकोज का कार्बन नंबर सिक्स आपस में ग्लाइकोसिडिक लिंकेज से अटैच हो जाते हैं। तो पढ़ लो, एमाइलोपेक्टिन की अगर अपन बात करें तो देखो दे रखा है कि इसमें carbon number one alpha linkage से और carbon number two six beta linkage से। बीटा लिंकेज थोड़ी होती है दोस्तों, जो स्टार्च होता है स्टार्च में दो कंपोनेंट हैं, कौन कौन से, एक तो एमाइलोज और एक एमाइलोपेक्टिन है। और स्टार्च किसका पॉलीमर है दोस्तों, अल्फा डी ग्लूकोज का पॉलीमर है। तो अल्फा डी, तो अल्फा वाली अगर यूनिट पार्टिसिपेट कर रही है आपस में ग्लाइकोसिडिक लिंकेज से अटैच हो रही है तो उसको अपन क्या बोलेंगे, अल्फा लिंकेज। अगर बीटा ग्लूकोज यानी कि बीटा फ्रक्टोज ये आपस में पार्टिसिपेट हो रही है तो उसको बीटा लिंकेज। तो यहाँ पे स्टार्च में बात करें तो अल्फा है, अल्फा ग्लूकोज का पॉलीमर है, तो इसमें ओनली ऑन कौन पार्टिसिपेट करेगा, अल्फा लिंकेज ही बनेगा। अल्फा यूनिट है तो अल्फा लिंकेज ही मिलेगा। तो यहाँ बीटा वाला ये इनकरेक्ट हो गया। फिर एमाइलोज में अगर अपन बात करें तो क्या कह रहा है, ग्लूकोज एंड गैलेक्टोज से बना होता है, क्या made up glucose and galactose, ना जी, ओनली ऑन ग्लूकोज ही होती है इसमें। एमाइलोज की अगर अपन बात करें तो इसमें ब्रांच होती है क्या, ना ना, चल झूठी। एमाइलोपेक्टिन की अगर अपन बात करें तो उसमें क्या होती है दोस्तों, यानी कि ओपन चेन यानी कि लीनियर तो बनेगा, एक ग्लूकोज का कार्बन नंबर वन और सेकंड ग्लूकोज का कार्बन नंबर फोर आपस में ग्लाइकोसिडिक लिंकेज से अटैच होंगे और ब्रांच निकलेगी वो किससे निकलेगी, वन सिक्स से निकलेंगी, और दोनों के दोनों कैसे होंगे दोस्तों, अल्फा। इसका मतलब एमाइलोपेक्टिन का एग्जाम्पल का राइट आंसर कौन सा है दोस्तों, फोर्थ है। ठीक है, इसी कड़ी में आगे बात करें तो सेवन नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, ये कह रहा है कि ज्विटर आयन कौन बनाएगा बताओ। ज्विटर आयन वो बनाएगा जो बना सकता है, यानी कि जिसमें सी डब्ल्यू एच ग्रुप यानी कि एसिड और बेस दोनों प्रेजेंट हो।
एसिड और बेस यानी कि अमाइनो एसिड की अगर अपन बात करें तो उसमें सी डब्ल्यू एच और एन एस टू ग्रुप दोनों प्रेजेंट है, इसका मतलब वो क्या बना सकता है, ज्विटर आयन बना सकता है। बेंजोइक एसिड बना सकता है क्या दोस्तों? P H C W H नहीं बना सकता है, इसमें एसिडिक ग्रुप तो है लेकिन बेसिक नहीं है। ग्लाइसिन की अगर अपन बात करें तो दोस्तों बना सकता है क्या ग्लाइसिन? ग्लाइसिन की अगर अपन बात करें तो क्या दे दिया आपको, ओ एच और एन एस टू दे दिया, बना लेगा जी हाँ, एक ही एन एस टू ग्रुप है और एक ही सी डब्ल्यू एच है, तो एसिड ने बेस को देखा, बेस ने एसिड को देखा, आपस में प्रोटॉन का एक्सचेंज कर लेंगे, यानी कि ये प्रोटॉन डोनर हो गया और ये प्रोटॉन क्या हो गया, एक्सेप्टर हो गया, यानी कि ये बेस और ये एसिड आपस में रिएक्शन करके किसका फॉर्मेशन कर देंगे साहब, ये बन गया ज्विटर आयन, यानी कि डाइपोल आयन का फॉर्मेशन हो जाएगा एन एस थ्री पॉजिटिव, इसको बोलेंगे डाइपोल आयन, जिसमें आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट क्या होता है दोस्तों, जीरो होता है। ना वो इलेक्ट्रोड कैथोड की ओर जाना चाहता है ना एनोड की ओर जाना चाहता है, ये कहीं नहीं जाना चाहता, ये कह रहा है कि बस सारी इच्छाएं खत्म हो गई, यहीं धरी की धरी रह गई। ये इसे बोला जाता है डाइपोल आयन, यानी कि ज्विटर आयन बोला जाता है। तो ग्लाइसिन बना देगा दोस्तों। एसिटेनिलाइड बना देगा क्या? एसिटेनिलाइड नहीं बनाना चाहता। एसिटेनिलाइड क्या होता है दोस्तों? एसिटेनिलाइड इसको बोलते हैं एन एच और सी ओ सी एस थ्री, ये एसिटेनिलाइड है दोस्तों। अब इसमें नहीं है क्योंकि ये तो एमाइड है। एलानिन, एलानिन बना सकता है क्या दोस्तों? नहीं बनाएगा। ज्विटर आयन का फॉर्मेशन नहीं कर सकता एलानिन, तो एलानिन नहीं कर सकता, तो अपना आंसर कौन सा है? ग्लाइसिन, जिसमें एन एस टू और सी डब्ल्यू एच इक्वल होंगे वही किसका फॉर्मेशन कर सकता है दोस्तों? ज्विटर आयन का फॉर्मेशन कर सकता है। ठीक है, चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो सवाल नंबर अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, एट नंबर सवाल, नॉन इसेंशियल अमाइनो एसिड की बात कर रहा है दोस्तों। नॉन एसेंशियल की अगर अपन बात करें तो आपको पता है इसेंशियल कौन कौन से होते हैं, वीआईपी हॉल में टीटी, वीआईपी हॉल में टीटी, ये क्या है दोस्तों? इसेंशियल है। अपने से क्या पूछा गया है? नॉन इसेंशियल पूछा गया है। एलानिन, अब ए इसमें एक ही है और ये ए जो है वो आर्जेनिन है, और कोई ए दिखाई दे रहा है? एलानिन बन सकता है, ठीक है। ये आपको पता है वेलिन है, आइसोल्यूसिन है, ल्यूसिन है, ये सारे के सारे आ जाएंगे इसमें, लेकिन क्या नहीं है? एलानिन नहीं है, ये आर्जिनिन है एक। तो इसका मतलब क्या है? एलानिन आपका नॉन इसेंशियल एमिनो एसिड है, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो क्या दे रखा है आपको, बेसिक अमीनो एसिड की बात कर रहा है। बेसिक अमीनो एसिड की अगर अपन बात करें तो क्या होती है दोस्तों? हल, यही है। अगर बेसिक की बात करें तो दोस्तों क्या है भला, यही है। टायरोसिन की बात करें तो टायरोसिन इसमें नहीं है, टायरोसिन एसिडिक नेचर का होता है, यानी कि फिनोलिक ग्रुप प्रेजेंट होता है। लाइसिन, लाइसिन इसमें है क्या दोस्तों? ये रहा, इसका मतलब बेसिक नेचर का कौन है जिसमें एन एस टू ग्रुप है, NH2 group ज्यादा है कंपेयर टू COOH के, तो इसका मतलब वो क्या है, बेसिक है दोस्तों। एसिडिक आपको पता है कौन सा होगा, जिसमें COOH की क्वांटिटी NH2 group से ज्यादा होगी, ठीक है। तो लाइसिन कैसी है दोस्तों, बेसिक है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपको क्या दे रखा है दोस्तों, सुक्रोलोज। सुक्रोज की अगर अपन बात करें तो सुक्रोज का हाइड्रोलाइसिस करवाएंगे तो सुक्रोज में क्या होता है, अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी फैक्टोज होता है। ये तो कॉमन सा सवाल है, alpha D glucose plus beta D fructose होगा। Alpha D beta D fructose, ये फैक्टोज फैक्टोज दे दिए, ये नहीं हो सकता सुक्रोज में। ग्लूकोज अल्फा अल्फा नहीं हो सकता, अल्फा बीटा ग्लूकोज नहीं हो सकते, इसका मतलब कौन सा आंसर आ जाएगा, अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी फैक्टोज। ग्लूकोज का कार्बन नंबर वन और फैक्टोज का कार्बन नंबर फोर आपस सेकेंड सॉरी सेकेंड आपस में ग्लाइकोसिडिक लिंकेज से अटैच होते हैं, यानी कि इसमें तो कार्बन नंबर वन और इसमें कार्बन नंबर टू आपस में ग्लाइकोसिडिक लिंकेज से मिलते हैं। अब इसमें देखो ये अल्फा है और ये कौन सा है, बीटा, तो इसमें अल्फा और बीटा दोनों लिंकेज प्रेजेंट हो गए साहब। अब आप ये नहीं कह सकते कि इसमें अल्फा है इसमें बीटा है, अल्फा और बीटा दोनों लिंकेज ग्लाइकोसिडिक लिंकेज हो गया अब इसमें। नेक्स्ट आगे बात करें तो दोस्तों क्या दे रखा है, आरबीसी की कमी में आपको बताइए दोस्तों डिफिशियंसी में कौन सा डिजीज ऑफ आरबीसी, आरबीसी को कौन कम करेगा दोस्तों, विटामिन बारह की पूर्ति करता है इसकी, किसकी, आरबीसी की। विटामिन ट्वेल्व का अगर डिफिशियंसी हो जाएगी तो इसका मतलब उसमें क्या हो जाएगी, आरबीसी भी डिक्रीज हो जाएगी। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो क्या दे दिया आपको एंजाइम के लिए, ये 2022 में देखा गया था, बहुत ही प्यारा सा सवाल है। इनकरेक्ट स्टेटमेंट की बात हो रही है एंजाइम के लिए। एंजाइम की बात करें तो दोस्तों like chemical catalyse enzyme reduce the activation energy of bioprocess, ये सही बात बोल रहा है दोस्तों। सक्रिय एनर्जी को क्या कर देता है, कम कर देता है, सत्य घटना पर आधारित है। एंजाइम पॉलीसेकेराइड होते हैं, ना ना ना, ये सरासर झूठी है दोस्तों। कैसे होते हैं, प्रोटीन होते हैं साहब। कैसे होते हैं, प्रोटीन्स होते हैं। एंजाइम कैसे होते हैं, प्रोटीन। यही आपका इनकरेक्ट हो गया दोस्तों, पॉलीसेकेराइड नहीं होते, ठीक है। एंजाइम किसी भी विशेष क्रिया के आधार के लिए अति विशिष्ट होते हैं, स्पेसिफिक कैरेक्टर होते हैं, बेचारे में सबस्टेंट होते हैं। फिर जेब बायोकेमिकल बायोकैटालिस्ट तो हैं ये, तो इसका मतलब इनकरेक्ट कौन सा आ गया, एंजाइम जो होते हैं वो कैसे होते हैं, प्रोटीन होते हैं, और यहाँ क्या दे दिया था, पॉलीसेकेराइड दे दिया था, तो इसका मतलब इनकरेक्ट हो गया। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अब ये किसकी बात कर रहा है, प्रोटीन के डीनेचुरेशन की बात कर रहा है दोस्तों। डीनेचुरेशन यानी कि उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज में, टेम्परेचर में, पीएच में अगर अपन चेंज कर दें तो उसमें क्या हो जाते हैं दोस्तों, चेंजेस आ जाते हैं, उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी चेंज हो जाती हैं। तो देखिए ये क्या कर रहे हैं, डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन की बात कर रहे हैं, तो प्रोटीन पेप्टाइड बंधों से जुड़े अमाइनो एसिड द्वारा बनती हैं। ये बात तो सही है कि प्रोटीन जो होते हैं जितने भी amino acid linked peptide linked मिलेंगे तभी वो आपस में एक दूसरे के साथ में अटैच होती है, ये बात सही है, लेकिन वो डीनेचुरेशन के लिए सही नहीं है, प्रोटीन के लिए सही है, डीनेचुरेशन की बात कर रहा है वो तो, तो इसका मतलब यही आपका इनकरेक्ट हो गया दोस्तों, ठीक है।
क्यों? क्योंकि वो तो डीनेचुरेशन की बात कर रहे हैं कि जब आप इसकी पीएच में चेंज कर दोगे, ठीक है, अब आप उसके क्या कर दोगे, फिजिकल प्रॉपर्टीज में, केमिकल प्रॉपर्टीज में चेंज कर दोगे, तो ये हेलिक्स स्ट्रक्चर क्या हो जाएगी दोस्तों, डीनेचुरेशन के कारण अकुंडलित हो जाती है, यानी कि आपने इसके टेम्परेचर इंक्रीज कर दिया, हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेक हो गए, ठीक है, जो पहले कुंडलित थी वो क्या हो गई, अकुंडलित हो गई, ठीक है, हेलिक्स स्ट्रक्चर क्या हो जाएगी दोस्तों, ब्रेक हो जाएगी। फिर क्या कह रहा है, पीएच में चेंज करने का कारण हो सकता है, टेम्परेचर इंक्रीज कर दिया आपने और अपनी जो नेचुरल रिएक्शन है वो क्या कर देता है दोस्तों, खो देता है, यानी कि लॉस कर देता है, बायोलॉजिकल एक्टिविटीज को क्या कर देता है, खो देता है, लॉस कर देता है। तो ये बाकी सही है, लेकिन उसकी बात हो रही है डीनेचुरेशन के लिए, तो वो प्रोटीन के लिए बात ये भी सही है, लेकिन वो डीनेचुरेशन के लिए इनकरेक्ट हो गई। तो कौन सा आंसर आ जाएगा अपना, फर्स्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ की बात हो रही है दोस्तों। क्या कह रहा है देखो, आर्टिफिशियल स्वीटनर की बात कर रहा है, ठंडी परिस्थितियों के लिए बात हो रही है दोस्तों, किसके, स्टेबल अंडर कूल कंडीशन की बात हो रही है दोस्तों। तो आप याद रख सकते हो आशा, यही तो है आशा जो आपको कभी नहीं करेगी निराशा। ए का मतलब क्या है दोस्तों, एस्पार्टम, एस का मतलब सैकरीन, एस का मतलब सुक्रोलोज और ए का मतलब क्या है दोस्तों, एलिटम। ठंड में किसको यूज करते हैं, आइसक्रीम, याद रख सकते हो है एस क्रीम। एस क्रीम में कौन आता है दोस्तों, एस क्रीम। एस क्रीम में होगा वही तो ठंड में आएगा, और ठंड में कौन आएगा दोस्तों, एस्पार्टम। एस्पार्टम क्या होता है, अनस्टेबल होता है, कहां पे भला, कुकिंग टेम्परेचर पे। तो इसका मतलब एस्पार्टम कहाँ है दोस्तों, एस क्रीम, यानी कि ठंडे के लिए यूज करते हैं। तो ठंडे जितने भी ठंडे खाद्य पदार्थ हैं उनके लिए यूज करेंगे आप, किसको भला, एस्पार्टम को। यस करो। फिर अगर अपन बात करें तो ये क्या है, सैकरीन, सच्चा होता है सब, ठीक है, आप डायबिटीज वालों के लिए भी यूज कर सकते हो। सुक्रोलोज, सुक्रोलोज की अगर अपन बात करें तो ये क्या होता है भला, सुक्रोलोज, ये ट्राइक्लोरो सुक्रोज का डेरिवेटिव होता है, सुक्रोज का डेरिवेटिव, डेरिवेटिव ऑफ सुक्रोज, ठीक है, ट्राइक्लोरो यानी कि तीन OH को हटाकर वहां पे तीन Cl लगा दो। और ये क्या है दोस्तों, एलिटम, ऑल टाइम मीठा ही मीठा, मीठी बातें करता है ये हमेशा। तो इसका मतलब अपने को ठंड में बात हुई थी, वो कौन सा है दोस्तों, एस्पार्टम, ठीक है। सुक्रोलोज क्या होता है दोस्तों, स्टेबल होता है कुकिंग टेम्परेचर पर, कुकिंग टेम्परेचर पे क्या होता है, stable, stable at cooking temperature, कौन भला, सुक्रोलोज, ठीक है। और एलिटम जो होता है, alitame is more stable than aspartame, ठीक है, एस्पार्टम से ज्यादा स्टेबल है।
फिर अगर अपन बात करें तो दोस्तों देख लो किसकी बात हो रही है, बाईथायोनल। बाईथायोनल की अगर अपन बात करें तो साबुन में ऐसे एंटीसेप्टिक यूज किया जाता है। एंटीसेप्टिक कौन भला, बाईथायोनल, ठीक है, बाईथायोनल साबुन में मिलाया जाता है ऐसे एंटीसेप्टिक। उसकी अगर अपन बात करें तो क्या कर रहा है दोस्तों, पीड़ाहारी झंडू बाम, ठीक है। लेकिन वहां यहां किसकी बात हो रही है, एनाल्जेसिक की बात हो रही है। अब एनाल्जेसिक आपको पता है दोस्तों दो टाइप के होते हैं, एक तो नारकोटिक और एक नॉन नारकोटिक। नारकोटिक एडिक्टिव होते हैं, यानी कि जिसको खाने से आदत पड़ जाती है। नॉन एडिक्टिव यानी कि नॉन नारकोटिक, जिनको खाने से आदत नहीं पड़ती, ठीक है, किडनी भले ही खराब हो जाए लेकिन आदत नहीं पड़ेगी दोस्त। तो इसकी अगर अपन बात करें तो देखो किसकी बात हो रही है, एनाल्जेसिक की बात हो रही है। एनाल्जेसिक, नारकोटिक, नॉन नारकोटिक। अब क्या है इसको आप याद कर सकते हो, नारकोटिक नॉन नारकोटिक क्या है, नरेंद्र मोदी पान नहीं खाते, नरेंद्र मोदी, एन का मतलब क्या है, नारकोटिक है, ठीक है, और मोदी का मतलब क्या है, मॉर्फिन। अब मॉर्फिन से आप अंदाजा लगा सकते हो कि नरक में M H C, M H C, M का मतलब क्या है, मॉर्फिन है, ये क्या है, एच का मतलब हेरोइन, सी का मतलब केडोइन, कोडीन है, ठीक है, तो यानी कि मॉर्फिन, हेरोइन और कोडीन है, ठीक है। तो ये सारी की सारी क्या है, तीनों के तीनों क्या है, नारकोटिक्स हैं। आपने न्यूज पढ़ी होगी, कई बार लिखते हैं ना न्यूज़पेपर में न्यूज आती है कि फलाने हवाई अड्डे पे 45 किलो की हीरोइन पकड़ी गई। मैं इस हीरोइन की बात कर रहा हूं, है ना, आप गलत समझ रहे हो। तो यहाँ पे इसकी बात हो रही है दोस्तों, हेरोइन की बात हो रही है, तो ये क्या है भला, नारकोटिक है। इसकी अगर अपन बात करें तो पान नहीं खाते, पान नहीं खाते, ठीक है, अपने को क्या है, खाए ना खाए कोई। तो पी का मतलब क्या है, पैरासीटामोल, क्या है, पैरासीटामोल। ए का मतलब क्या है भला, ए का मतलब है आपका एस्प्रीन, क्या है भला, एस्प्रीन। एस्प्रीन की अगर अपन बात करें तो आपको पता ही है दोस्तों, एस्प्रीन, एस्प्रीन जो है वो हार्ट अटैक में भी यूज की जाती है, ठीक है। और एन का मतलब क्या है, नॉन नारकोटिक, और नहीं का मतलब क्या है, नॉन, और इसका मतलब है नारकोटिक्स। अब ये नोवेलजीन अपने एनसीईआरटी में नहीं है साहब, अब फिलहाल नहीं है, पहले हुआ करती थी कोई जमाने में। तो नोलजीन, नोलजीन भी कैसी होती है, एनाल्जेसिक होती हैं, पीड़ाहारी होती हैं, ठीक है। तो यहां पे बात करें तो पेंसिलिन, पेंसिलिन कैसी है, एंटीबायोटिक्स, और स्ट्रेप्टोमाइसिन कैसी है, एंटीबायोटिक्स, और क्लोरोमाइ क्लोरोमाइसिटीन कैसी है, क्लोरोमाइसिटीन की अगर अपन बात करें तो ये भी कैसी है, एंटीबायोटिक्स हैं। अपने को क्या चाहिए थी, एनाल्जेसिक चाहिए थी। एनाल्जेसिक कौन है, नोवेलजीन है, आइब्रोफेन है, नोवेलजीन है, ये क्या है दोस्तों, एनाल्जेसिक है, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, 17 नंबर सवाल।
किसको बात कर रहे हैं दोस्तों? नेरो स्पेक्ट्रम की बात कर रहे हैं, एंटीबायोटिक्स की बात कर रहे हैं। नेरो स्पेक्ट्रम यानी कि बैक्टीरिया के लिए जो ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव के लिए जो टेस्ट यूज किए जाते हैं उसको अपन बोलते हैं क्या भला, नैरो स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स बोला जाता है। ठीक है, नैरो और ब्रॉड स्पेक्ट्रम होता है। जो पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों में से एक के लिए जो टेस्ट करता है, यानी कि ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया या ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया या ग्राम नेगेटिव, ग्राम पॉजिटिव दे या नेगेटिव, नेगेटिव इनमें से एक के लिए जो टेस्ट दिया जाता है उसको अपन क्या बोलते हैं, नैरो स्पेक्ट्रम बोला जाता है। और ब्रॉड स्पेक्ट्रम किसको बोलते हैं, जो दोनों के लिए टेस्ट दे, दोनों के लिए जो टेस्ट। अब ये तो नैरो स्पेक्ट्रम की बात कर रहा है, तो नैरो स्पेक्ट्रम में एक के लिए टेस्ट कौन देता है दोस्तों, पेनिसिलिन देती है। ठीक है, एमोक्सिलिन है, क्लोरैम्फेनिकॉल है और एमी एमिपिसिलिन है। ये सारी की सारी हैं तो एंटीबायोटिक्स, लेकिन ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम के लिए यूज की जाती हैं। ठीक है, चलो आगे बात करें तो कौन सा दे रखा है, 18 नंबर सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है दोस्तों, धनायनी अपमार्जक की बात हो रही है, कैटायनिक डिटर्जेंट। अब कैटायनिक डिटर्जेंट, कैटायनिक डिटर्जेंट, अब कैटायनिक डिटर्जेंट, डिटर्जेंट आपको पता है दोस्तों तीन टाइप के होते हैं, कौन कौन से, एक तो एनायनिक, एक कैटायनिक और एक है न्यूट्रल यानी कि नॉन आयनिक। ठीक है, तो अपने यहाँ पे कैटायनिक की बात हो रही है, तो कैटायनिक में सवालों में क्या दिया जाते हैं, क्वेश्चन और आंसर आपको बताने होते हैं। तो क्वेश्चन आंसर, क्यू का मतलब क्या है दोस्तों, क्वाटनरी, और ए का मतलब क्या है दोस्तों, अमोनियम, क्वाटनरी अमोनियम सोल्ट जो दे रखा है वो कैसा है, कैटायनिक है। ये दोस्तों महंगे होते हैं, किसके लिए यूज किए जाते हैं, use in hair conditioner, hair conditioner में यूज करते हैं। और एक एग्जांपल अपने एनसीईआरटी में दे रखा है, cetyl trimethyl ammonium bromide, cetyl trimethyl, cetyl trimethyl ammonium bromide, एक एग्जांपल अपने दे रखा है, वो कैटायनिक का है, जिसका यूज किसमें किया जाता है दोस्तों, इसका यूज अपने करते हैं किसमें, हेयर कंडीशनर में यूज करते हैं। ये महंगे होते हैं और इसमें कौन सी प्रॉपर्टीज होती हैं, बैक्टीरियोसिडल प्रॉपर्टीज होती हैं दोस्तों। बैक्टीरियोस्टेटिक्स और बैक्टीरियोसिडल दो प्रकार की प्रॉपर्टीज होती हैं, यानी कि बैक्टीरिया को मारने के लिए, नाश करने के लिए बैक्टीरियोसिडल टाइप की प्रॉपर्टीज इसमें होती हैं, किसमें, कैटायनिक डिटर्जेंट में। इसकी अगर स्ट्रक्चर अपन बना लेंगे तो सीटाइल की अगर अपन बात करें तो क्या आता है दोस्तों, 16 कार्बन आते हैं, यानी कि 15 यहां मिलेंगे और यहाँ नाइट्रोजन, इधर भी सी एस थ्री है, उधर भी सी एस थ्री है, जहां ना दिख रहा वहां पे भी सी एस थ्री है, तो इसे बोला जाता है सीटाइल ट्राईमिथाइल अमोनियम और ब्रोमाइड। ठीक है, ये कैसा है भला, कैटायनिक डिटर्जेंट है दोस्तों। ये दे रखा है सोडियम डोडेसिल बेंजीन सल्फोनेट की बात करें तो ये एनायनिक हो गया, कैसा हो गया, एनायनिक, ये कोलगेट में मिलता है दोस्तों। सोडियम लोराइल सल्फेट, ये भी एनायनिक डिटर्जेंट है, कोलगेट में टूथपेस्ट में मिलता है दोस्तों। और सोडियम स्टीयरेट की अगर अपन बात करें तो ये साबुन होगी आपकी।
डिटर्जेंट नहीं है, ये कौन सी है भला? सोप हो गई आपकी, यानी कि साबुन हो गई। तो आंसर अपना कौन सा आ जाएगा? फर्स्ट। देखो दोस्त, ये दे रखा है आपको एस्प्रीन और पैरासीटामोल। एस्प्रीन और पैरासीटामोल की बात कर रहे हैं, देखो एस्प्रीन, पैरासीटामोल, ठीक है, और कैसी है? नारकोटिक है। क्या ये नारकोटिक है? नहीं रे दोस्त, ये तो नॉन नारकोटिक। अभी पीछे वाले सवाल में अपने बात की थी, पान नहीं खाते, पान नहीं खाते। पी का मतलब पैरासीटामोल, ए का मतलब एस्पिरिन, और नहीं का मतलब क्या है? नॉन, और खाते नहीं खाते, ठीक है, पान नहीं खाते, तो इसका मतलब क्या है? नॉन नारकोटिक है, ये नारकोटिक नहीं है, तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो गया। मॉर्फिन और हेरोइन की अगर अपन बात करें तो ये कह रहा है नॉन नारकोटिक है, चल झूठी, बिल्कुल सरासर झूठी है। एनाल्जेसिक तो है लेकिन ये नॉन नारकोटिक नहीं है दोस्तों, नारकोटिक है, ये एडिक्टिव है, इसको खाने से नींद अच्छी आती है, लेकिन क्या है दोस्तों, आदत पड़ जाती है, आदत पड़ जाती है, एडिक्टिव होते हैं ना ये, तो इसका मतलब ये भी झूठी, ये भी लाइन झूठी, इसका मतलब दोनों बातें हैं झूठी, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो क्या आएगा दोस्तों, सवाल नंबर टू जीरो की बात करें तो आपको ड्रग्स दे रखी हैं, ठीक है, और ड्रग्स मॉलिक्यूल दे रखा है, ड्रग्स क्लास दे रखी है, अब एंटी एसिड दे रखी है, तो एंटी एसिड को मिलाओ दोस्तों, एंटी एसिड, एंटी एसिड में क्या है दोस्तों, एंटी एसिड उसको बोलते हैं जो पेट में एसिडिटी कर देते हैं, उसको मारने के लिए जो यूज किया जाता है वो एंटासिड हो गया। तो एंटासिड कौन कौन से हैं, एक तो अपने हैं एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम बाइकार्बोनेट और एक मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। ये तो प्राचीन काल दादा परदादा सरदादा के टाइम दी जाती थी, पता नहीं चलता कितने बेस दे दिए आपको, कितने कितना आपने बेस पी लिया, अंदर बैठे हुए एसिड की तोहन हो जाती थी, वो कहता ले मेरे घर में आके मेरी बेइज्जती खराब कर रहा है, तो ज्यादा एचसीएल मिलता था, तो एसिड बेस एसिड बेस के चक्कर में पेट खराब, तो उस हिस्से को फिर काट कर निकाल दिया जाता था। क्यों? क्योंकि वहां पे अल्सर बन जाते थे, ऐसी कोई मेडिसिन थी नहीं जिससे वो अल्सर ठीक किया जा सके। और आजकल तो बहुत सारी आ गई कि इनो पियो, छह सेकंड में एसिडिटी भगाओ। तो यहां पे बात करें तो अपने पास क्या है, A to Z return to college, A to Z return to college, ठीक है। ये कैसी है, एंटासिड है, जिसमें आपके पास क्या मिलेगी, A to Z return to college, A to Z return to college. इसकी अगर अपन बात करें, ए क्या है दोस्तों, एंटासिड है, जेड का मतलब क्या है, जेनटेक, आर का मतलब क्या है, रेंटिडीन, ठीक है, टी का मतलब क्या है दोस्तों, टेगामेट, सी का मतलब क्या है, सिमिटिडीन। देखो इनमें से कोई नाम आया, सेल्वरसेन नहीं आया, मॉर्फिन नहीं आया, कौन आया है, सिमिटिडीन आया है दोस्तों, सेल्डेन नहीं आया, इसका मतलब इसको मिला दो थर्ड के साथ में, तो एंटासिड आपकी कौन है, सिमिटिडीन है, यानी कि कोलेज है।
फिर एंटीहिस्टामिन, एंटीहिस्टामिन हिस्टामिन के काम में जो टांग अड़ा दे उसको हिस्टामिन एंटीहिस्टामिन बोलेंगे, ठीक है। जो एलर्जी का मेन कारण है वो हिस्टामिन ठीक कर सकती है अपने आप, लेकिन आ, अपन क्या करते हैं उसके बीच में टांग अड़ा देते हैं कि तू रुक, हम किसी बाहर वाले बंदे से बुला लेंगे। क्यों? क्योंकि जुकाम हो जाता है, सर्दी जुकाम हो गई तो इससे हिस्टामिन अपने आप वो काम करके ठीक कर सकती है, जुकाम ठीक कर सकती है। लेकिन क्या कहते हैं अपन जल्दी ठीक होना चाहते हैं तो उसमें क्या है हिस्टामिन को तो कह देते हैं तू साइड में हो जा, हम बाहर से बंदे बुलाएंगे, यानी कि बाहर से टेबलेट लेकर ठीक करेंगे, ठीक करेंगे तो वही काम करेगी। उसके काम में आपने टांग अड़ा दी, अदरवाइज वो अपने काम तो कर ही रही थी। एंटी हिस्टामिन क्या है दोस्तों? DD Bharati on Tata Sky, DD Bharati on Tata Sky, DD Bharati on Tata Sky. अब इसके लिए डी का मतलब क्या है? डाइमेटेप, डाइमेटेन, ब्रोमफेनरामीन, ब्रोमफेनरामीन दे दिया जाए, क्लोरमफेनरामीन दे दिया जाए। एक आपके अमाइन वाले चैप्टर में लिखा हुआ है बेंड्राइल, बेंड्रिल जिसको बोलते हैं, तो बेंड्रिल भी कैसी है दोस्तों? ये एंटी हिस्टामिन ड्रग्स ही हैं, ठीक है। फिर अगर अपन बात करें टी का मतलब क्या है दोस्तों? टी का मतलब है टर्फेनाडीन, और एस का मतलब यानी कि स्काई का मतलब क्या है? सेल्डेन। ये क्या है? एंटी हिस्टामिन। तो सेल्डेन नाम आया है और कोई नाम नहीं आया, इसका मतलब इसको मिला दो फोर्थ के साथ। एंटीसेप्टिक आपको पता ही है दोस्तों, ये क्या दे दिया? एनाल्जेसिक, एनाल्जेसिक दे दिया। तो एनाल्जेसिक कौन सा है भला? है क्या कोई? नरेंद्र मोदी पान नहीं खाते, मॉर्फिन दे दी तो मिला दो इसको। Anti microbials, anti microbials antibiotics, first medicine यही थी दोस्तों, कौन है? सेल्वरसेन। कौन सी है? आर्सेनिफिन, ठीक है, आर्सेनिक आधारित है, इसको इसके साथ मिला दो, इसको इसके साथ मिला दो। तो आपने ए को थर्ड के साथ में मिलाया, देखो ए को थर्ड के साथ में दो लोग मिल रहे हैं। और एंटी हिस्टामिन, एंटी हिस्टामिन की अगर अपन बात करें तो किसके साथ मिलाया है दोस्तों? सेल्डेन के साथ में मिलाया, तो फोर्थ, फोर्थ इसका मतलब ये हार गया, तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों? फर्स्ट आंसर आ जाएगा। सी में, सी में आपने सेकंड मिलाया, सी में सेकंड मॉर्फिन मिलाया है, और डी में आपने क्या मिला दिया दोस्तों? सेल्वरसेन मिला ही दिया। यस करो जी हाँ, तो कौन सा आंसर आ जाएगा? First answer. Next इसी कड़ी में आगे बात करें तो दोस्तों क्या दे रखा है आपको, देख लो, ये फिर एक बार फिर लास्ट में डिटर्जेंट का सवाल, ठीक है। Sodium lauryl sulphate, sodium lauryl sulphate कैसा होता है साहब? ऋणायनिक है। कैसा है? आयनिक डिटर्जेंट है, तो मिला दो साहब, ionic detergent, sodium lauryl sulphate, ठीक है, एनायनिक डिटर्जेंट है। Cetyl cetyl trimethyl ammonium chloride, chloride दे दे, ब्रोमाइड दे दे, यानी कि सोल्ट बनाना था आपको क्वाटनरी अमोनियम सोल्ट, कैसा होता है दोस्तों? कैटायनिक, मिला दो।
फिर सोडियम स्टीयरेट, टॉयलेट सोप होती है दोस्तों, सोप सोप होती है कैसी भी हो भले ही, है ना, साबुन। फिर अगर अपन बात करें तो पॉलीइथाइलीन ग्लाइकोल स्टीयरेट, ये क्या है, नॉन आयनिक डिटर्जेंट है, अनआयनिक जिसको बोला जाता है, नॉन आयनिक डिटर्जेंट, यानी कि फोर्थ के साथ में। तो देखिएगा दोस्तों, फर्स्ट को मिलाया आपने थर्ड के साथ, फर्स्ट को मिलाया थर्ड के साथ, यानी कि फर्स्ट और सेकंड में से एक आंसर हो सकता है। आगे देखिए बी को यानी कि कैटायनिक डिटर्जेंट है, कैटायनिक डिटर्जेंट कौन है, फोर्थ, इसका मतलब एक बार फिर फर्स्ट आंसर मिला अपने को। सी में देखिए आपने क्या मिलाया है, सोडियम स्टीयरेट। सोडियम स्टीयरेट की अगर अपन बात करें तो कैसी होती है, टॉयलेट सोप, यानी कि फर्स्ट के साथ। डी में आपने क्या दे रखा है दोस्तों, नॉन आयनिक डिटर्जेंट दे रखा है, इसका मतलब अपना फर्स्ट आंसर राइट है। ठीक है, चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री का सवाल दे रखे हैं। अब देखो क्या कह रहा है, प्रकाश रासायनिक धुएं का सामान्य घटक कौन नहीं है दोस्तों, कंपोनेंट किसकी, common component, not a common component of photochemical smoke, कौन नहीं है दोस्तों, क्लोरोफ्लोरोकार्बन नहीं है। बाकी के सारे के सारे क्या है, कॉमन फोटोकेमिकल स्मोक है, लेकिन कौन नहीं है, सीएफसी नहीं है दोस्तों। नेक्स्ट आगे अपन बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, ट्वेंटी थर्ड नंबर सवाल क्या कह रहा है, ग्रीन हाउस गैस कौन सी नहीं है दोस्तों। ग्रीन हाउस गैस की अगर अपन बात करें तो किसकी बात कर रहा है, not a green house gas. कितने लॉलीपॉप सवाल आए हैं, लेकिन इसको आपको पढ़नी पड़ेगी दोस्तों। ठीक है, ओजोन ग्रीन हाउस गैस होती है, नाइट्रस के ऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड अगर अपन बात करें तो क्या है भला, वो ग्रीन हाउस है। और सल्फर डाइऑक्साइड ये नहीं है दोस्तों, ये सल्फर डाइऑक्साइड नहीं है, मीथेन है दोस्तों। तो इसके आंसर कौन सा आ जाएगा, सल्फर डाइऑक्साइड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो दोस्तों ये NEET 2021 में सवाल देखा गया था, इसमें संगमरमर का एक एग्जाम्पल यानी कि ताजमहल का एक एग्जाम्पल हूबहू एनसीईआरटी के डब्बे में से उठाकर दिया हुआ था। एक आपको अगर याद है आपको संगमरमर की, तो एसिडिक रेन होती है, और एसिडिक रेन किसमें है दोस्तों, यही है जो किसको खराब कर रहा है, उसको संगमरमर यानी कि ताजमहल को खराब कर रहा है। ठीक है, संगमरमर को खराब कौन कर रहा है दोस्तों, एसिड रेन कर रही है, और एसिड रेन में सी में अकेला आंसर था ये वाला। ठीक है, तो आप मिला सकते हैं दोस्तों, सी में फर्स्ट किसमें है, मात्र एक में ही है, ये आप मिला सकते थे। ठीक है, फिर भी अपन पूरे मिला लेते हैं। फिर अगर अपन बात करें तो ए में आपको क्या दे रखा है दोस्तों, SO2, O2 और SO3 में कन्वर्ट हो रही है, SO3 में कन्वर्ट हो रही है, तो ये कैसा होता है दोस्तों, ट्रोपोस्फेरिक पोल्यूशन है। कैसा है, ट्रोपोस्फेरिक। फिर अगर अपन बात करें तो क्या दे दिया आपको, बी में थर्ड दे रखा है, यानी कि ये आपको पता है दोस्तों ओजोन, ओजोन को यही तो खराब कर रहा है, यानी कि जितने भी रेडिकल मिलते हैं, रेडिकल रेडिकल ही आपस में क्या कर रहे हैं, ओजोन डिप्लेशन कर रहे हैं।
फिर अगर अपन बात करें तो सी, सी में आपको क्या दे रखा है, आपने फर्स्ट मिलाई दिया और ये NO2 और आपको क्या दे रखा है NO और, और नेसेंट ऑक्सीजन दे रखा है, इसमें कन्वर्ट हो रहा है तो कौन करेगा, स्मोक है ये दोस्तों, नॉर्मल स्मोक की बात कर रहा है। अगला कैसा है, धूम कोहरा है, ठीक है। तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, सेकंड आंसर आपको मिल गया। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो दोस्तों क्या है, सल्फर के ऑक्साइड की बात हो रही है, pollution due to oxide of sulphur get, किसकी बात कर रहा है? एक तो होता है दोस्तों सल्फर के ऑक्साइड की अगर पोल्यूशन की बात करें तो कौन सा है, पर्टिक-, पर्टिकुलेट मैटर, कौन सा है, पर्टिकुलर मैटर यानी कि कणीय द्रव है, ये 2022 में सवाल देखा गया था। दूसरे की अगर अपन बात करें तो कौन है दोस्तों, ओजोन है, हाइड्रोकार्बन नहीं है, H2O2 है, ये एनसीईआरटी में लाइन लिखी हुई है, लाइन हूबहू उठाई हुई है SO2 के लिए, ठीक है। तो कौन कौन सा आंसर आ जाएगा, ए बी और डी, ए बी और डी यानी कि फर्स्ट सी आंसर मिला था, ए बी और डी, हाइड्रोकार्बन नहीं है साहब, क्या भला पोल्यूटेंट ऑक्साइड के सल्फर के ऑक्साइड नहीं है दोस्तों, 1 2 और यही आंसर आपको कौन सा मिला, फर्स्ट आंसर। सवाल नंबर 26 क्या कह रहा है दोस्तों, मिला दो साहब, कॉलम मैचिंग का सवाल है, री NEET 2022 में सवाल देखा गया था। क्या कह रहा है, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डैमेज BOD किसके लिए काउंट किया जाता है दोस्तों, ये ऑर्गेनिक मैटर इन वाटर में यूज करते हैं, किसमें यूज करते हैं, वाटर में। तो ए को मिला दो साहब किसके साथ, सी के साथ। ए में सी के साथ कितने लोग हैं, दो लोग हैं साहब, दोनों में से एक आंसर आ गया आपका। दूसरा क्या कह रहा है, अब वो कह रहा है कि प्रकाश रासायनिक धूम कोहरा यानी कि फोटोकेमिकल स्मोक की अगर अपन बात करें तो ये रिड्यूसिंग ऑक्सीडाइजिंग, एनसीईआरटी में लाइन लिखी हुई है, कैसा होता है बंदा, ऑक्सीडाइजिंग मिक्सचर होता है यानी कि ऑक्सीडाइजिंग। मिला दो साहब, कौन है दूसरा, ऑक्सीडाइजिंग। थर्ड की अगर अपन बात करें तो क्या कह रहे हैं, क्लासिकल स्मोक। क्लासिकल स्मोक अब आपको पता है दोस्तों कैसा होता है, रिड्यूसिंग मिक्सचर होता है। फोर्थ की बात करें तो ओजोन लेयर डिप्लेशन का काम कौन कर रहा है दोस्तों, ये कर रहा है पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड कर रहा है। इसका मतलब क्या आएगा दोस्तों, ए में थर्ड, ए में थर्ड, दो लोगों में मिल रहा है। बी की अगर अपन बात करें तो दोस्तों कौन सा है फर्स्ट, इसका मतलब कौन सा आंसर आ जाएगा अपना, फर्स्ट आंसर आ जाएगा। तो ये थी अपने GURUNEETi ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की दोस्तों। मस्त रहें, स्वस्थ रहें, खुद का ख्याल रखें, पढ़ें। All the Best, good luck, जय CLC.